आस्था और विश्वास की महानगरी मा चंद्रहासनी और मा नाथलदाई के अद्भुत रहसे मही कहानी आज हम आपको आरजेने उस पर दिखाने और बताने जा रहे हैं यह धाम 36 गड़ के नविंजिला शक्ती से लगबग 70 किलो मीटर की दोरी पर रिस्तित है जिसे चंद्रपूर के नाम से चाना जाता है इस बात का जायजा लिया हमारे समवाद दाता धनवीर जाहिरे ने तो आईए सुनते हैं चंद्रपूर की अद्भुत कहानी क्यां पूर्ण के दाम चंद्रपूर पहुंच चुके हैं हम और नवरात्री कर लेकर के जायजा लेंगे किस प्रकार से यहां पर तैयारियां चल रही है क्योंकि कुरोना काल के लंबे समय के बाद इस बार ऐसा नवरात्र होगा जिसमें जोड़दार अपनी तैयारी करें मातारानी चंद्रहासनी की आप देख सकते कि प्रवेशद्वार है पहला प्रवेशद्वार है यहां से अस्ताद्धा मात चंद्रहासनी की कहानी सत्यूक से जुड़ी हुई है सत्यूक में मा सती हुआ करती थी और जहां जहां मा सती का अंग गिरा था उस जगह को शक्ती पीट के नाम से जाना जाता है पूरे भारत भर में कई जगों पर माता सती का अंग गिरा हुआ है उस सभी जगह को शक्ती पीट के नाम से जाना जाता है जिसमेसे मुख्यंग चंदरपूर में गिरा जिसे सिद्ध पीठ मा चंदरहासनी के नाम से जाना जाता है मा चंदरहासनी के नाम से भी कहानी है कि कैसे चंदरहासनी नाम से चंदरपूर को जाना जाता है चंद्रपूर छेत्र में चंद्रहास राजा का राज हुआ करता था और उस समय में जब माता का सिध्ध पीट चंद्रपूर में गिरा तब माता ने राजा को सपना देकर मंदिर बनवाने के लिए कहा चंद्रहास राजा ने पूरी विधिविधान से मंदीर का निर्मान कराया और सब से माता ने स्वेम प्रगठो कर कहा कि यह मंदीर चंद्रहासनी नाम से जाना जाएगा जिस पर राजा का भी नाम चंद्रहासनी माता के नाम से जुड़ा हुआ है माता के दरबार में वैसड़ो देवी जम्मो कास्मीर की दिरी से भी आपके दरसाएगे यह गुफा देख रहे हैं आप और यह चंदरपूर के द्री से है यहां पर पूरी तरीके से गुफा बनाया गया है गुफा में किस प्रेकार से मातारानी वहां पहुंचे थे यह राम दर बार यह राम ढरबार है यहां पर माता अपने और पुरे अपनी अनुज्रो निजों के साथ यहां पर विराजमान है उच्छां डर Bara road यह है यह और आगे आपको देखने मिलेगा कि निज्ग ली किस प्रकार से गुफा में विराजमान हो, यह माता वेस्णो देवी यहा इसकी तस्वीर और जिसकी दर्सन आप कर पा रहे हैं हमारे स्क्रीन पर क्योंकि पूरी अब्डेट नौरातरी के पावन अवसर पर आपको पल-पल की अपडेट को आपको दिखाने जा रहे हैं क्योंकि देखिए पूरे गुफा जो बनाया गया है वो पुरे डीजिटल तके से बनाए गया है और लगातार अपजेट दो है यह पूरी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं कि केमरा मेंन को मैं रहूंगा यह गूफा जो है पूरे डिजिटल तौर से बनाई गई है डिजिटल तरीके से बनाई गई है और कहीं अंधेला भी आपको देखने मुलेगा क्योंक कि बहुत ही पावन इस्थल माना जाता है चंदरपूर कि माता रानी की क्या कुछ विश्ष्ष्टाएं हैं और क्या कुछ महिमाएं उनको लेके बात करेंगे हमारे साथ महराज जी है नवरातरी को लेकर के और पूजा को लेकर कि उनकी तैयारी चल रही कैमरा मेंसे मैं चूसमकर करें और जिपक जो जलाने कं लिए भी गोर्त तैयारिया कर रहें है और माताराणी के सेवा के लिए यहां तठक पर रहते हैं जाता माता रानी के सेवा करतें महराज जी आप बताएंगे कि माता रानी कि यहां की े अंतारी महिमा है पे मुहां है है यहां blind alma तो यहां यह संतान के लिए बहुत दूर दूर से लोग आते हैं मनुकामना बंदवाते हैं उनकी मनुकामना पूर्ण होते हैं मुहराज जी देखा जा रहा है कि कोरोना काल के लंबे अंत्राल के बाद इस बात नवरात्री खुले रूप से मनाया जाएगा उसकी किस प्रकार से तैयारियां है इस बार तो चल रही है अब कोरोना काल में तो देख रहे थे उस टाइब में सब लागडाउन था तो इस समय मातारानी का यहां पर कितने समय में कितने बार यहां पर पुजा होती है डेली रुजायन के अनुसार से यहां ऐसे तो चार बार आरती होती है सबीरे तो प्राता है आरती होता है उसके बाद भोग लगती है भोग लगने का आरती होता है फिर संध्या आरती होती है उसके ब साथ माँ चंद्रहासनी की बहुत पुरानी मंदिर मानी जाती है चंद्रहास राजा की कोई कहानी बताई जाती है उसको हमारे जो धालू है जो हमारे जो दर्सक है वो जानना चाहते हैं विश्टार्ट की चंद्रहास की जो कहानी है माता यहां कैसे विराजमान हुई इसको ल तो उसमें से एक सक्ति पिठमानी जाती है, यहां अधो दंद गिरा था जो बाराही रूप में राजमान है, उसके बाद रेता यूग में राजा चंदरहास हुए थे, राजा चंदरहास के कारां क्या है कि पहले मंदीर राजा महराजा लोग ही बनवाते थे, और उनकी प्रत राजा का नाम चंदरहास है, ग्राम का नाम चंदरपूर है, और मंदीर का नाम फिर चंदरहासीनी पड़ा, जैसे इस सुति में देवी एक हजार आठ नाम में दिया है, चटुला, चंडिका, चित्रा, चित्रमाल्टा, विभुसिता, चतुर भुजा, चारुदंत, चातु तोरी चंद्रहासनी नाम को पिर लिया गया यह मंदर को टो रहा से पढ़ा नाम उनको महराज ने बताया आगे आपको और माताराणी के विष्थ यत्राओं को लेखते चलेंगे भक्तों से जानते चलेंगे कि क्या कुछ महेमा हैं यहां की माच चंद्र हासनी के धाम चंदरपूर की पूरी रिपोर्ट आपको दिखा रहेंगे हमारे साथ कुछ भरत आब कि पुरानी महिमा माता रानी मैं को पास होता है और यहाँ हम लोगो चार पांच बार नौरात्री सामने में और तयार्यां काका का नियमों के वज़े डрशन नहीं पा रहे थे इस बार कैसे दर्शन चाहे अपने सद्धालों को दर्सन देने के लिए पूरी समय वो विराजमान रहते हैं उनके असिरवाद से हर एक वर्ग फुल अफ़ला रहता है क्योंकि आसिरवाद उनका विशेश माचंद्रहासनी की मानी जाती है क्योंकि इस पेशल यह रिपोर्ट आपको दिखाने जा रहे है सद्धालों से बात करने की लगातार कोशिसा लगातार जा रही है हमहित है सद्धालों काल मैं और जो कई नियमों के वजए से मंदीर तक नहीं आप आते हूं माता रानी के हमारे आर्जिन इसकी स्क्रिन पर वो घर बैठे दर्सन कर पाएंगे और लगातार जो दर्सन का जो दौर है वो जारी है महराज जी आप बताएंगे कि कितना कुरोना काल के बाद इस बार नवरात्र है कैसे दर्सन पारे हैं अभी तो उत्ता इस बार प्रोना काल भी नहीं है माता रानी के बहुत विशेस महिमा मानी जाती है दूर-दूर से लोग आते क्या कुछ विशेस तायां है महिमा की यहां माता सती जी का अधो दंगिरा था जबड़ा जिसको हम लोग बोलते हैं माय चंद्रहास नाम से विराजित हैं जो चं माँ चंद्रहासनी की दरवार में बहुत दूर दराज से भखता रहे हैं, यहां पर जहाकियों को रखा गया है। महाभारत से जूड़ी हुई जहाकिया यहां पर रखी गई हैं, जहाकिया देखने के लिए पहुँचे उये। अभिया कैसे देखते हैं माँ चंद्रहासली की महिमा को और कब से आप यहां पर दर्शन के लिए हम लोग आया से उडिशा से आया कटक डिस्टिक्ट महां से आम लोग परिवाल लेक फैमिल लेका यहां दो तिन बार आया था महिमा माक लगा इसलिए हम लोग आप एक बार आ कर आना चाहें कोयों लंबे अंत्राल के बाद तीर्माता रानी की दुरा त्र आने वाली है कैसे देख रहा है कि इस प्रकार से दरशन आपको मिल रहा था क cools माता रानी के महिमा कैसे देखते हैं। मयं भूछ अच्छा लाई तो आहां जो अभी देख रहे हैं आपके डिश्टिक्स जो लोग आते हैं विश्वास लेकि अफने पामना लेकिंगे उनको क्या कहना चाहें है इसको क्या जानना का बाद बुलेंगे इसको ऐसे लागा ऐसे हुआ उक्रणा बाद कोई नहीं अधा भी खोल गया मुंदीर मांगा दर्बाद ठीक है मांगा पार सोग आधी में आ रहा है जा रहे हैं बहुत कुछ लगा हम एक बार आएंगे सोग मिले के फिर एक बार दर्सम जो है वो मातारानी का पार हैं यह तमाम प्रकारिक की जाकिया पर रखी गई हैं महाभारत से जुड़ी हुए जाकिया है आपको पूरी जाकिया आपको दिखा रहे हैं कि लगातार आपकी स्क्रीन पर आर्जेन उस आपको लगातार अपडेट कर रहा है यह जाकियो कि यहां पे अपनी आनंद माय हो रहे हैं और लोग जो है इसका भरपूर आनंद ले करके अपने मन को मोहित कर रहे हैं और बात करने कोशिश करेंगे कितनी महिमा मानते हैं मातरानी की माचंद्रहासनी की आप 36 गाड़ ओडिशा से दर्शन करने हैं विए और स्क्राइब दिखाएंगे किस प्रेकार से जो द्रीश है वह आपको ग्राउंड डिरो से आपको पहुंचा अपाएं पूरी तस्वेरें जो है वो चंदर पूर चंद्रहासनी मंदीर की है यह पुराने काल की जो विसेस्ताय यह महाभारत की उनको यहां पर रखा ग न न या पर गभज के वहर रखी कही है वी से तस्वीरे यहां पर मंदीर्ट संग मनमोह्ण मनुरंजन के दृस्ट्टटस एक यहां पर यह सकhadow किத। आंशक का रही है यह कुंति जब कुश्दाव देखते हुएत पर तक होगा। आप कहा साय हुए भिया मातक दर्शन के कहा साय है पिंडर उर्जोगी सार से बहुत अच्छा है यहां का बहुत आदबुद्री से माना जाता है यहां का और देखा जेता है कि बहुत अच्छा है कि दरबार में कई सद्धालू पहुंचे हैं उनसे बात कर लेते हैं कि क्या कुछ महिमाएं यहां के लिए करके हैं और छोटे बच्चे का यहां पर जनम दिन ही मनाया जा रहा है मैं केमरा मेंने कहूंगा क्योंकि इस पिस्थाल को इस भूया को बहुत पावन माना जाता है आ उसे को इधर आये हैं तो यही मनाले रहें मातारानी की महिमा बहुत पुरानी मानी आती है और दूसरी चीज़ यह कि क्रोणा काल के बाद इस बार नवरात किस बार कैसे देखने नवरात बढ़िया इस बार होगा बढ़िया देखना है धूम धाम से अभी दर्शन हो गया अभी नई हो अभी ताय है फिर इसार से जाएंगे अभी पूरा नहीं हो दर्शन हो अभी घूमेंगे पूरा सभी जगह आप किस पर देखते हैं मातारानी के महिमा में मैं इसलिए मैं अपने बड़े बेटे का बर्थड़े यहीं पर मनाना चाहती थी इसलिए ख्वाईस मैं ऑफे मेरी मनना भी थी तो इसलिए मैं आई हूं और मेरा जो बड़ा बेटा है वो पड़ रहा है संवेन क्लास में में मातारानी से बहुंद धन्याद करती हूं कि मेरा बेटा अच्छे से पढ़ाई लिखाई में तेज है वैसे आगे बी अच्छे से पढ़ाई करें माता रानी के दर्वार में ऐ और माता रानी के दराब नार नहीं होटी है इनको यहां में नाग आदा हैं कईसे देख एंगि किरपा को बहुत दूर दाइराज से लोग माता की दर्संगलिया न कि यह क्या बहुत पहले घटना हुआ था तो बच्ची पूल से फफिक देगा अंब kuolis वाले तो वहां Reynolds वहां से यहां दरöhति लोगरहिं आपकल माता राही निक्रिक हएं और गवल् अब सरकार अब डवलब्मेंट भी कर रही है कैसे देखते हैं महिमा क्योंकि दूर दरास अभी हमने कई सब दालू देखे जो अधर राज अधर स्टेट से भी आवे दर्शन के लिए और अभी तक से यहां पूरा होते जा रहा हो इसाफ से दर्तनार्श Goldman के उस्पर है यहां कुछ बदलाव होना चैहिए। पर इसकी कमी है ऐसा कुछ आईसास होते है यह ऐसे कुछ नहीं है बाकि अपनी साफ से चल रहा है हटीक है तो जो तस्वीर बता रहें जो कहानी हुआ करती थी यह वही पूल है जिस फूल से पूलिसिया जो इसको द्ञाना भी बना हुआ है बहुत सारी महिमाय हैं, आप कैमरामेन को मैं कहूंगा कि द्रिश से दिखाएं क्योंकि यही पूल है, जिस पूल से कहा जाता था कि एक पुलिस वाले बच्चे को नदी किनारे नीचे फेक देते हैं, मातारानी उसको सिवकारते हैं, उसको उठाते हैं और उसको किनारे तक ल देखने को मिल रहा है क्योंकि लगातार भक्तों का जो विस्वास है, जो महिमा है, उसको लेकर के लगातार आपको दिखा रहे हैं, आगे देख सकते हैं, आगे में नवरात्र के समय में जोती कलस वहां पे जलती है, और जो भक्त जो है, वो अभी टिकिट उनका काउंटर अब चालो हो जाएगी कि नवरात अब कुछी दिनों में आप आने वाली है कि उसकी तैयारी चंदरपूर में जोरो से क्या जा रहा है नवरात्री को लेके किस प्रकार की तैयारियां हैं चंदरपूर में उसको लेके जानेंगी कि हमारे साथ दुकान वैपारी हैं चंदरपूर में इस बार किस प्रकार की नवरात्री को लेके तैयारियां है से त्यारी है अब देखो महां के कैसे किरपर हैगा उसका दो साल से तो कोरोना कार में बन था दुगांदारी वैपारी पूरा ठाप था अभी देख लिए अभी जोर सोर से चरल रहा है त्यारी नवरात्री का महां का क्या महमा होगा देखेंगे अब एक चीज़ और है कि अब पता नी सकते उसको अभी देखो दीवेदे औरह बनेगा सेटल होगा तो मने विकास सोगा देखेंगे कैसा हो रहा है पहले जानेगीर था देखो वालाक गिरा था एक नदी में उसको बचाया था किसका मैंभाā करता है पुरह बहुतSe सरदालव से लिए बहुत लगलते संक्ता पूरा करता है यह तो घो जोर से टयारियों चाहि हो यहוה अब महिमा होगा मां का तो क्या हो रहा है अब देखो मां का मंदीर क्या हो रहा है अब देखो सजा रहे हैं करोना काल के बाद इस बार फहरा ऐसे नवरात होगा जो कुरोना गाइड लाइन और कुरोना कालई के माताराने किरपा करेंगे। चंद्रपूर में दो सिध्ध पिठ गिरे थे जिसे बड़ी बहन चंद्रहासनी और छोटी बहन नाथल दाई के नाम से भी जाना जाता है बड़ी बहन पाहाड के में विराजती है तो वहीं दूसरी ओर महानदी के बीच विराजती है मानाथल दाई दोनों मंदेर और माताओं की कहानी अध्भुत रहसे से भरपूर है। माता के दर्शन के लिए देश भर से श्रधालो आते हैं और ऐसा मानना है कि मातारानी सभी की मनकामनाओं को भी पूर्ण करती है।